Rahul Gandhi ji के अमेरिकी यात्रा के दौरान एक पत्रकार से मात्र एक सवाल पूछने पर जिस प्रकार से उसके साथ अभद्रता हुई, उसका जबरन फोन लेकर उसका इंटरव्यू डिलीट किया गया, उसके साथ हाथापाई की गई, ये कांग्रेस के अंदर की असली फितरत को दिखाता है। क्योंकि rahul gandhi जी वो नेता हैं जो हर सत्र के बाद आदतन विदेश जाते हैं, फिर फितरतन वहां से बैठकर भारत के विरुद्ध तमाम अनर्गल और आपत्तिजनक बातें करते हैं और फितरतन भारत विरोधी स्थापित एजेंडाधारी व्यक्तियों के साथ मुलाकातें करते हैं। भारत में मीडिया को डिमोरलाइज करने के लिए जात की बात करते हैं और वहां मीडिया पे हाथ उठाने पे आ गए। rahul gandhi से पूछना चाहता हूं, आपकी सो कॉल्ड मोहब्बत की दुकान में कौन-कौन से नफरती फरमान हैं और ये किसके फरमान पर यह घमासान हुआ? यहां पर मैं देश की जनता को याद दिलाना चाहूंगा कि वो पार्टी है जिसने जब जब सत्ता में रहा तो मीडिया को पूरी तरीके से कुचलने के प्रयास के अनेक उदाहरण मौजूद हैं और आज जरा सी इनकी विपक्ष में ताकत बढ़ी तो उस ताकत का घमंड कैसे सर चढ़कर बोल रहा है कि सवाल पूछने के ऊपर कांग्रेस के कार्यकर्ता मारने के लिए दौड़ रहे हैं। तो मैं मीडिया की तरफ से एक पंक्ति कहना चाहूंगा कांग्रेस पार्टी और rahul gandhi के लिए कि कहां हम सारे सवालों का जवाब मांगते हैं, हम तो बस अपने आंखों के हिस्से के चंद ख्वाब मांगते हैं और हम ही को दरिया पे जाने से रोकने वाले, यानी हम ही से सवाल पूछने से रोकने वाले, हम ही को दरिया पे जाने से रोकने वाले, हम ही से सारे पानी का हिसाब मांगते हैं। और दूसरा बिंदु यह है, सवाल कौन सा था जिस पे आपको इतना गुस्सा आ गया कि बांग्लादेशी हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार का प्रश्न उठाएंगे या नहीं, इसके ऊपर आपको कंट्रोवर्शियल लगने लगा और खून खौलने लगा। ये वही कांग्रेस पार्टी है जिसने इजराइल हमास संघर्ष के ऊपर प्रस्ताव पारित किया है। rahul gandhi का हमास के ऊपर ट्वीट देखिए तो वो कहते हैं कि वहां गाजा में इनोसेंट लोगों की किलिंग हो रही है, मानवता कश की जा रही है, लोगों पे अत्याचार हो रहा है। और अगर सिर्फ ये पूछ लिया जाए कि क्या आप बांग्लादेशी हिंदुओं पे सवाल पूछेंगे तो मारपीट और जूतम पैजार शुरू हो जाती है उस पत्रकार के साथ। तो मैं उनको भी अटल बिहारी वाजपेयी जी की कविता की वह पंक्ति बताना चाहता हूं कि आज जो लोग वहां फंसे हुए हैं ये वो नहीं थे जिन्होंने कभी विभाजन चाहा था। तो उनकी कविता की पंक्ति याद रखे कांग्रेस पार्टी कि जिनके पैरों पर, जिनकी लाशों पर पग रखकर आजादी भारत में आई, वो अब तक हैं खाना बदोश गम की काली आंधी छाई। हिंदू के नाते उनका दुख कहने में तुम्हें लाज है आती, तो सीमा के उस पार चलो, सभ्यता जहां कुचली जाती।
लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल news इंडिया फर्स्ट को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें एंड यस, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।